सबको राधे राधे। देखिए सूर्य क्या है, तो मेरा कहने का अभिप्राय है कि सूर्य एक प्रकाश है। सूर्य जहां बैठेगा उसका प्रकाशवान रहेगा वो पार्ट। लगन से लेके बारह भाव में जहां भी सूर्य बैठता है वो चीज उसकी चमक जाती है। अब बात आई दसवें भाव की। दसवां भाव किसका है? अब दसवां भाव किसका है ये बताइए। अगर सूर्य के साथ यहां गुरु बैठ जाए तो क्या होगा? क्योंकि दसवां भाव किसका है? कर्म का।
कर्म का।
और कर्म वहां कौन सा बैठ गया? गुरु। और किसके के साथ बैठ गया?
गुरु सूर्य के साथ।
और ऐसा व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति समाज में हाईलाइट हो जाएगा।
सूर्य के साथ।
और यदि कोई व्यापार करता है तो उसका व्यापार चमक जाएगा। अगर सिंह लगन की आपकी kundali है तो आपकी जो फिजिक्स है एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है।
जी।
आप दूर से ही अलग दिखाई देते हैं, भीड़ में भी अलग चमकते हैं। ऐसा है या नहीं है?
जी गुरु जी।
इनका जहां सूर्य बैठता है, सिंह लगन है, ये हाजिर जवाब है। जब सूर्य जिस भाव में बैठेगा उसे चमकाएगा। उनके लगन में सूर्य की राशि है, लगन को चमका दिया। दसवें भाव में है, दसवें भाव को चमका दिया। ग्यारहवें भाव में है तो उसके अंदर को चमका देगा। कमाते तो सभी है ना। जिस जातक का जन्म कभी भी हो, अगर सूर्य दसवें भाव में बैठा है, दसवां भाव, दसवां भाव राज्य का, पिता का, व्यवसाय का, मान प्रतिष्ठा वाला केंद्र स्थान में अपने शत्रु shani की मकर राशि में बैठा हुए सूर्य के प्रभाव से जातक को अपने पिता, व्यवसाय, नौकरी एवं मान प्रतिष्ठा का क्षेत्र में कुछ त्रुटियों का सामना करना पड़ता है। परंतु ऐसा जातक विदेशी भाषा तथा राजभाषा का अच्छा जानकार होता है। ऐसे ग्रह की स्थिति वाला जातक क्रोधी, अहंकारी, ठीक है, स्वभाव का जातक रा, राजा राज्य तुल्य प्रतापी होता है। बड़ा नेता होगा, बड़े मकान बड़े, बड़े वाहन का स्वामी होगा। अट्ठानवे वर्ष की विद्या में विद्या की लाइन पकड़कर जातक ख्यातिवान होगा। जातक की संतान उत्तम होगी। जातक को कमाने हेतु मेहनत करनी पड़ेगी। मकर राशि सूर्य अपने साथ में पूर्ण दृष्टि से माता सुख और भूमि के चौथे स्थान को अपने मित्र चंद्रमा की कर्क राशि को देखता है। जातक की भूमि, मकान तथा माता का सुख अच्छा प्राप्त होता है। अब देखिए, सूर्य जहां देखता है वहां उसे लाभ मिलते हैं। और चौथा स्थान किसका है? माता का, भूमि का। और जब दसवीं दृष्टि से उसकी सातवीं दृष्टि पड़ेगी तो उसे इन सब चीजों का फायदा होगा।
कहीं कहीं हमारी हिंदू संस्कृति में हमारा जन्म है और हम हिंदू लोग हैं, हम और हमारी विद्या ये कहती है कि हमारे कई कई जन्मों के संबंध। ठीक, सूर्य की दृष्टि मकर राशि, सूर्य अपने सातवीं पूर्ण दृष्टि से माता सुख तथा भूमि के चौथे स्थान को, मकर राशि सूर्य अपनी सातवीं दृष्टि पूर्ण दृष्टि माता सुख भूमि स्थान को देखता है, चंद्रमा को कर्क राशि से देखता है। जातक को भूमि, मकान तथा माता का सुख अच्छा प्राप्त होता है। उसे अपने बुद्धि बल द्वारा राजकीय क्षेत्र तथा व्यवसाय क्षेत्र में भी सफलता प्राप्त करेगा। निशानी क्या? धन का मालिक मगर बहमी। दसवें स्थान पे धन का मालिक होगा मगर बहमी होगा। सूर्य की दशा अच्छा फल देगी, राज में मान सम्मान मिलेगा। सूर्य के अन्य ग्रहों से संबंध, सूर्य चंद्रमा, सूर्य के साथ यदि चंद्रमा हो तो जातक को जन्म माघ कृष्ण अमावस के दिन होगा। सूर्य प्लस बुध, सूर्य के साथ यदि बुध हो तो बुध आदित्य योग बनता है। सूर्य की तृतीयेश षष्ठेश बुध के साथ युक्ति हो, युक्ति केंद्र में होने से बलवान है। जातक राज्य तुल्य ऐश्वर्य भोगेगा। यहाँ चंद्रमा अपने घर को पूर्ण दृष्टि से देखेगा, माता की संपत्ति मिलेगी, वहां सुख मिलेंगे, खेती की जमीन से लाभ होगा, सरकार से सम्मान होगा। सूर्य और मंगल, सूर्य राजा है, मंगल सेनापति है, Numerology के हिसाब से हो अगर ये दोनों मिल जाएंगे तो बहुत महान व्यक्ति बन जाएगा, ऐसा रोचक योग का जन्म होगा। यदि सूर्य के साथ मंगल हो तो रोचक योग के कारण निश्चय ही राज्य राज्य अधिकारी आईएएस पीसीएस लेवल का। सूर्य बुध, सूर्य मंगल, सूर्य चंद्र बता, सूर्य गुरु, यह गुरु जातक को राज्य के सम्मान दिलाएगा, जातक को पिता की संपत्ति मिलेगी। गुरु क्या है? सूर्य क्या है? पिता। गुरु क्या है? धन। दसवें भाव में बैठा है, दसवां घर पिता का भी है, तो ऐसे व्यक्ति को पिता से संपत्ति मिलेगी। सूर्य शुक्र, जातक की पत्नी व संतान का पुण्य सुख मिलेगा, जातक परिवार का नाम रोशन करेगा। सूर्य और shani, यहां shani के कारण शश योग बनेगा। सूर्य shani, यहां shani के कारण शश योग बनेगा। जातक राजा के शश योग क्यों बना? दसवां भाव shani का पक्का घर है, सूर्य shani से नहीं, शश योग shani के अपने घर में बैठे, परंतु किस, कि, किस्मत पिता की मृत्यु के बाद ही चल। सूर्य प्लस rahu, rahu के साथ सूर्य सरकार को दंड दिला सकता है, पिता की मृत्यु जल्दी हो सकती है। सूर्य ketu, ऐसे जातक को सरकारी व्यक्ति धोखा देगा।
दशम भाव में सूर्य के उपचार, ऐसा जातक नीले कपड़े ना पहने, इस रंग का रुमाल को पास में ना रखें, बुजुर्ग के मकान में हैंडपंप लगवाए, भूरी भैंस या भूरा बछड़ा पालें, नेवला पालें, नंगा सिर ना रखें, शिखा रखें, लाल सफेद पीले रंग की टोपी या साफा पालें।